अस्सलामुअलैकुम, मैं जुलेखा अरफात जुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा रेस्टोरेंट से बेहतर घर पर हाजिर मसालों से बनने वाला chicken tikka gravy, chicken tikka masala gravy भी कह सकते हैं आप इसे। मैंने रोटियों के साथ बढ़िया सी सर्व किया है, आप चाहें तो पराठा, फुल्का, बटर नान किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की बढ़िया सी रेसिपी। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्राऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए, ये है आधा किलो चिकन बोनलेस। मैंने थाई पोर्शन लिया है, आप ब्रेस्ट पोर्शन ले सकते हैं। चर्बी निकाल लीजिए, मीडियम पीसेस कर लीजिए, दो तीन पानी से धो के नितारने के लिए छन्नी के ऊपर साइड पर रख दीजिए। जब अच्छा पानी नितर जाए तो एक प्याले में डालकर हम थोड़े मसाले डाल देते हैं। चिकन के अंदर नमक स्वाद अनुसार डाल दीजिए और वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच स्पाइसी वाला लाल मिर्चों का पाउडर, वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच गरम मसाला पाउडर, वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच काली मिर्चों का पाउडर, ये घर में पिसी हुई काली मिर्च है दरदरी पिसी हुई, वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच भुना और पिसा हुआ ज़ीरा पाउडर, एक छोटा चाय का चम्मच स्पाइसी वाला नहीं है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, एक छोटा चाय का चम्मच chicken tikka masala या tikka masala जो होता है वो मैंने डाला है, और डेढ़ छोटा चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा कप दही डाल दीजिए और मैंने यहाँ पर थोड़ा सा नींबू का रस डाला है, तकरीबन थ्री फोर्थ छोटा चाय का चम्मच डाल दीजिए। बहुत अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स करके ढक के फ्रिज के अंदर मैरिनेट करने के लिए आधे एक घंटे के लिए या जितना आपके पास समय हो उतने घंटे के लिए मैरिनेट करने रख दीजिए। एक घंटा मैरिनेट होके हो चुका है चिकन को। तो मैंने फ्राई पैन के अंदर दो तीन टेबलस्पून जितना मक्खन डाला और थोड़ा सा तेल डाल दिया। इसे मेल्ट हो जाने दीजिए। जब मेल्ट हो जाए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर हमारी जो चिकन के पीसेस है वो सारे डाल दीजिए। आप चाहें तो फास्ट आंच पर रखें, आप चाहें तो मीडियम आंच भी कर सकते हैं, बट मेरा ये वाला चूल्हा थोड़ा स्लो है ना, तो मैंने फास्ट पर रखा, आप मीडियम पर रख सकते हैं। इसे तकरीबन तीन चार मिनट तक फ्राई हो जाने दीजिए। तीन चार मिनट हो जाए तो उलट पलट करते रहे। जो मसाला साइड पर बचा हुआ है मैं वो भी सारा डाल देती हूँ और वो सारा डालने के बाद उलट पलट करते हुए तकरीबन आठ नौ मिनट तक मीडियम आंच पर या फास्ट आंच पर पका लीजिए। तब तक पकाएं जब तक ये जो हमारा ये जो मसाला है ये पूरी तरीके से सूख नहीं जाता, तेल छूटने नहीं लगता। बाय द टाइम आप ऐसा करोगे ना तो इसी के पानी के अंदर, ये जो दही के पानी के अंदर हमारी चिकन भी गल जाएगी। जब तक आप इन सारी चीज़ों को ड्राई करेंगे तो चिकन तब तक हो जाएगी बढ़िया सी, हल्की हल्की मार्क्स आना भी शुरू हो जाएंगे। आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया सी चिकन फ्राई हो रही है। मैंने तकरीबन पूरा टाइम फास्ट आंच पर रखा था, आप मीडियम आंच पर रख सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा डार्क ग्रिलिंग स्पॉट्स दिलाने हैं आपकी चिकन के ऊपर तो थोड़ी देर ज़्यादा पका दीजिएगा फास्ट आंच पर उलट पलट करते हुए, जब तक डार्क स्पॉट्स नहीं आ जाते तब तक। लेकिन मैंने उतना ज़्यादा पकाया नहीं, हल्के हल्के स्पॉट्स आ गए, आप देख सकते हैं। तो मैंने यहाँ कर दिया इस चिकन का चूल्हा बंद। साइड पर मैंने कोयला गर्म करने रख ही दिया था दो तीन मिनट पहले। यहाँ पर वाटी रख दीजिए और जो गर्म कोयला है ये डालकर रख दीजिए इसके अंदर और उसमें घी, तेल या मक्खन डालें और इसे क्विकली ढाक दीजिए और ढाकने के बाद कुछ चाहें तो वज़न रख के इसे साइड पर रहने दीजिए। तो अच्छा बढ़िया सा टांडे का फ्लेवर आएगा तो ऐसे लगेगा कि हमने तंदूर पर बनाया है ना। पतीली के अंदर तेल डाल दीजिए स्वाद अनुसार और इसके साथ हम गरम मसाले डाल देते हैं। ये है तीन सूखी लाल मिर्ची, एक डंडी दालचीनी की, एक तेज पत्ता, तीन चार काली मिर्च, चार पाँच लौंग, तीन हरी इलायची, आधा छोटा चाय का चम्मच ज़ीरा, सफ़ेद ज़ीरा जिसे कहते हैं, ये सारा डाल दीजिए और फास्ट आंच पर तेल के अंदर तड़तड़ा जाने दीजिए। जब गरम मसाले तड़तड़ा जाएं तो इसमें डाल दीजिए एक मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज। अब इसे डालकर फास्ट आंच पर बार बार चलाते हुए फ्राई कर लीजिए। आपने तब तक फ्राई करना है जब तक बस इसका कलर चेंज होना शुरू हो, वहाँ तक ही आपने इसे फ्राई करना है। बढ़िया सी फ्राई हो चुकी है प्याज, कलर चेंज बस होना शुरू ही हो रहा है। तो यहाँ पर मैं डाल देती हूँ डेढ़ छोटा चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। इसे भी डालकर बहुत अच्छे से भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक इसके कच्चेपन की खुशबू नहीं चली जाती। साइड पर मैंने यहाँ तीन मीडियम साइज़ के टमाटरों को पीस कर रखा है, ये डाल देती हूँ। इसे डालकर आप चाहें तो फास्ट आंच पर या मीडियम आंच पर दो तीन मिनट तक भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक थोड़ा हल्का तेल नहीं छूट जाता। यहाँ पर मैं थोड़े मसाले डाल देती हूँ, लेकिन चूल्हा मीडियम कर दीजिएगा। नमक स्वाद अनुसार डाल दीजिए जब हल्का तेल छूटने लगे तो। आधा छोटा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर डाल दीजिए, डेढ़ छोटा चाय का चम्मच धनिया पाउडर, एक भरकर छोटा चाय का चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिए। ये कलर के लिए है, कलर के लिए ही डालिएगा, बहुत अच्छी लगती है, ज़्यादा स्पाइस भी नहीं देगा ये वाली मिर्च। और थ्री फोर छोटे चाय का चम्मच भुना पिसा ज़ीरा पाउडर डाल दीजिए। बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए और मीडियम आंच पर ये मसाले डालकर टमाटरों को और मसालों को एक साथ भून लीजिए, बार बार चलाते रहिएगा। दो तीन मिनट तक ये मसालों के साथ टमाटरों को भून लीजिए। जब बढ़िया सा तेल छूटने लगे, मसाले थोड़े भून जाएं, तो यहाँ पर मैंने आधा कप पानी है ना मिक्सर जार के अंदर चलाकर इसमें डाल दिया ग्रेवी के अंदर और मिक्स कर लीजिए। और हल्का चाहें तो एक उबाल खिलाकर इसे स्लो आंच करके ढककर पकने दीजिए। तब तक पकाएं जब तक तेल नहीं छूट जाता। ये देखिए बढ़िया सा तेल छूट चुका है, टमाटर भून चुके हैं, मसाला भून चुका है। चलिए अब हम चिकन देख लेते हैं, मैं आपको बता देती हूँ। ये देखिए बढ़िया सी चिकन खोल लीजिए और अंदर जो हमारा कोयला रखा था उसे फेंक दीजिए, वाटी हटा दीजिए और ये अभी चिकन को हम ग्रेवी में डाल देते हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बोलकर ये जो ग्रेवी है इसके अंदर हम सारी चिकन डाल दीजिए। और हाँ, मसाला और जो भी तेल वगैरह हो वो भी सारा फ्राई पैन के अंदर से लेकर पोंछ कर डाल दीजिएगा और इसे चला लीजिए।
चूल्हा मीडियम आंच कर दीजिए और इसे बार बार चलाते हुए थोड़ा मसाले में चिकन को भून लीजिए और चिकन को मसाले में भून लीजिए, तो सो दैट दोनों के अंदर एक दूसरे का फ्लेवर आएगा। और बस मीडियम आंच पर बार बार चलाते हुए पका लें तो तेल छूटने लगेगा। आप देखेंगे बस वहाँ तक ही आपने पकाना है। आप देखें तेल छूटने लगा, हल्का हल्का नीचे लगने लगा है, पानी डाल दीजिए। अब पानी ये है कि मैंने डेढ़ कप पानी डाला है, आप आपके हिसाब से एक कप भी डाल सकते हैं, सवा कप भी डाल सकते हैं। इसे चला लीजिए और फास्ट या मीडियम आंच पर उबाल खिला लीजिए। उबाल आ जाए तो स्लो आंच करके ढककर आठ से दस मिनट तक दम पर पकने दीजिए। तो चिकन भी अगर कच्ची होगी तो वो गल जाएगी। आठ दस मिनट हो जाए, मैंने चूल्हा कर दिया था बंद और कुछ देर के बाद मैंने फिर से चूल्हा चालू किया है, हल्का गर्म हो गया। अब मैं प्रोसीजर आगे का करती हूँ, आप वहीं से ही प्रोसीजर शुरू कर देना। यहाँ पर मैंने तीन चार टेबल स्पून मलाई ली है और बाज़ार की मलाई है, मैं ये डाल देती हूँ। आप चाहें तो घर की मलाई ले सकते हैं, मलाई सिर्फ दूध के ऊपर की लेकर फेंट कर डाल दीजिएगा इसके अंदर। अब ये है एक से डेढ़ छोटा चाय का चम्मच कसूरी मेथी को मैंने थोड़ा सा भून लिया तवे के ऊपर और इसे हाथों की मदद से क्रश करके मैंने डाल दिया है। मिक्स कर लीजिए बहुत अच्छे से और इसे मिक्स करने के बाद स्लो आंच करके ढककर इसे तीन चार मिनट तक दम पर पकने दीजिए। चलिए तीन चार मिनट हो चुकी थी, मैंने चूल्हा कर दिया था बंद। थोड़ी देर रहने दीजिए तो ऊपर तेल आ जाएगा, जो तरी हट गई है वो सारी आ जाएगी आपकी। अब थोड़ी सी आप बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल दीजिए और एक हरी मिर्ची को साइडवेज कट करके डाल दीजिए और ये बन गया हमारा बढ़िया सा मज़ेदार सा फ्लेवरफुल धुएंदार स्मोकी chicken tikka masala gravy कहिए, जो भी कहना है कहिए, लेकिन बढ़िया सी है, बाज़ार से बेहतर बनती है माशाल्लाह। इसके ऊपर थोड़ी सी कोथमीर यानी कि हरा धनिया डालकर खाइएगा, सर्व कीजिएगा। अच्छा, मैंने इसे रोटी के साथ सर्व किया, आप चाहें तो पराठा, फुल्का, बटर नान, तंदूरी रोटी किसी के भी साथ सर्व कर सकते हैं। वैसे इनमें से कुछ की recipe लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है आपके लिए, आप वहाँ चेक कर लीजिएगा।
ग्रेवी गाढ़ी होनी चाहिए, पतली नहीं होनी चाहिए। तो अगर आपसे बाय मिस्टेक ज़्यादा पानी डल जाता है कोई बात नहीं, आप उसे मीडियम आंच पर एंड पर सुखा लीजिएगा। अगर फ़र्ज़ करो पानी कम पड़ जाता है आपसे और थोड़ी ग्रेवी कम लग रही है तो वन फोर्थ या आधा कप पानी गर्म करके इसमें डाल दीजिए ग्रेवी में और मिक्स करने के बाद स्लो आंच पर ढक कर दो तीन मिनट तक दम पर पकने दीजिए।
हरी मिर्च और स्पाइस अपने स्वाद अनुसार डालिएगा। और अगर आपको ये recipe अच्छी लगी हो तो एक लाइक तो बनता है, लाइक कर दीजिए। उससे ज़्यादा अच्छी लगी हो तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। और अगर आप ये recipe बनाएं तो मेरे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा, मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार recipe के साथ। Until then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।